पावलोव यहाँ पर हो सकते हैं। यस, एटीन का आंसर, हाँ सेवनटीन का करेक्ट हुआ है, एटीन का आंसर। देखो यहाँ पर हमको पता चल गया कि क्लासिकल कंडीशनिंग की जो थ्योरी है वो किसके द्वारा दी गई है, पावलोव के द्वारा दी गई है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इवान पावलोव जो है प्रसिद्ध शरीर क्रिया विज्ञानी है, है ना, जिन्होंने इस थ्योरी को प्रस्तावित किया है। अगले क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर करेंगे, निम्नलिखित में से प्रेरणा का जो एक मानवतावादी दृष्टिकोण है, ह्यूमनिस्टिक अप्रोच जो है मोटिवेशन की, वो किसके द्वारा लाई गई है वो भी बता दो, और साथ में कौन से पॉइंट जो है यहाँ पर डिफाइन कर रहे हैं मानवतावाद को। कैसे कह सकती हैं कुछ करने वाले थे, ऐसे मैं कह रही हूँ कि उन्होंने एक पेपर, मतलब ऐसे होता है ना कि कोई भी घटना होती है तो उसका कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है कि ये हमने किया है, तो उन्होंने एक पेपर भेजा था उनको, उसमें ऐसा कुछ लिखा हुआ था तो वो न्यूज़ पर दिखा रहे थे, इसलिए मैं ऐसा कह सकती हूँ। उन्होंने जस्ट एक धमकी देने वाली चीज़ होती है ना, पंजाब स्टेट में अभी जो भी चीज़ें चल रही है उसको लेकर, वो वाली चीज़। <laughs> ओके, सर को भी लेके आएंगे। चलिए आंसर करिए, मानवतावादी दृष्टिकोण क्या बताता है? आत्मसम्मान की आवश्यकता आत्मतृप्ति को, यानी कि वही सेल्फ एस्टीम और सेल्फ फुलफिलमेंट को बताता है। धारणा की बात नहीं करी थी, असफलता की बात हमने नहीं करी थी, लक्ष्य की बात नहीं करी थी, एक्सपेक्टेशंस की बात, उम्मीद की बात नहीं करी थी, कट कर दिया। इंसेंटिव और एनफोर्समेंट, प्रलोभन देना, इसकी बात नहीं करी थी, दंड की बात हमने नहीं करी थी। तो हमको पता है कि केवल ये बात जो है मानवतावादियों से कनेक्ट करती है। ओके, हाँ, मास्लो का सिद्धांत है ये, आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले हमारी शारीरिक आवश्यकता होती है, बेसिक नीड जिसे हम लोग बोलते हैं, रोटी कपड़ा मकान। उसके बाद सुरक्षा की आवश्यकता होती है, हमें रहने को घर चाहिए होता है, कुछ सेफ्टी के लिए चाहिए होता है। लव एंड बिलोंगिंग, फिर प्यार और अपनेपन की आवश्यकता होती है, जिसमें हम लोग चाहते हैं कि हमारा अच्छा भरा पूरा परिवार हो, कोई साथी संबंधी हो, है ना, वो वाली सारी चीज़ें आ जाती है। फ्रेंड्स वगैरह सब कुछ अच्छे हो जो दुख के समय में हमारी मदद कर पाए। फिर ये हम लोग चाहते हैं आत्मसम्मान, मतलब कि समाज हमारा सम्मान करे, समाज में हमारा एक पद हो, जब लोग हमारी रेस्पेक्ट करें, ठीक है। और ये होता है सबसे लास्ट वाला, सबसे ऊपर वाला, आत्मसिद्धि की आवश्यकता, ठीक है, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, जहाँ पर हम लोग अपनी ज़िंदगी से सेल्फ सेटिस्फाई हो जाते हैं कि हाँ हमने अपने जीवन के इतने साल निकाले, हमने बहुत अच्छे से कार्य किया, कोई दुख नहीं, कोई वो हम लोग बोलते हैं ना कि हम लोगों को रहता है ऐसा मलाल रह जाता है, वो वाली चीज़ें नहीं होती है। तो इसका नाम लिया था क्वेश्चन में और इसका नाम लिया था सेल्फ एस्टीम का और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। चलिए, तो आज के सेशन में हमने इतने ही क्वेश्चन कंप्लीट करने थे, कल भी हम इसी सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करेंगे, है ना। चलिए, okay, physical safety, love, esteem, हाँ बिल्कुल करेक्ट है।
हाँ, पहले रोटी कपड़ा मकान, रोटी कपड़ा बेसिक वाला, मतलब एक रहने के लिए शेल्टर हो आपके पास, बहुत बड़ी बिल्डिंग बहुत बड़ा बंगलो नहीं चाहिए, पहले बेसिक चीज़ें पूरी हो जाए फिर उसके बाद हम लोग स्टेप बाय स्टेप।